आज हम देखेंगे त्रिभुजों की सर्वांगसमता के SSS प्रतिबंध से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ और एक साधारण गलती। मिथ्या धारणा एक, दर्शाई गई आकृतियों में से कौन सी आकृति के त्रिभुज सर्वांगसम यानी कॉन्ग्रुएंट है? कुछ बच्चों की SSS सर्वांगसमता यानी कॉन्ग्रुएंस की समझ नहीं बन पाती। वे सोचते हैं कि SSS सर्वांगसमता सिर्फ़ समबाहु त्रिभुज यानी इक्विलैटरल ट्रायंगल के लिए ही सत्य होती है। वे पहली आकृति में देखते हैं कि दोनों त्रिभुज समबाहु त्रिभुज है और दूसरी आकृति में समबाहु त्रिभुज नहीं है, इसलिए वे सोचते हैं कि सिर्फ़ आकृति एक में दिए त्रिभुज ही सर्वांग सम है। इस समझ के साथ वे ऑप्शन एक का चयन करते हैं, जो कि एक गलत जवाब है। सही समझ यह है कि जब किसी त्रिभुज की भुजाएँ दूसरे त्रिभुज की संगत भुजाओं के बराबर हो तो वे त्रिभुज सर्वांगसम त्रिभुज कहलाते हैं। त्रिभुजों की सर्वांगसमता के इस प्रतिबंध को भुजा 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 यानी साइड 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 प्रतिबंध कह सकते हैं। इसे संक्षेप में SSS प्रतिबंध कहते हैं। पहली आकृति में दोनों त्रिभुजों की सभी भुजाएँ तीन सेंटीमीटर लंबाई की है, इसलिए पहली आकृति में दिए त्रिभुज सर्वांग सम है। दूसरी आकृति की बात करें तो इसमें OM बराबर PQ बराबर तीन सेंटीमीटर है, MN बराबर QR बराबर चार सेंटीमीटर, NO बराबर RP बराबर पाँच सेंटीमीटर। अतः त्रिभुज OMN और त्रिभुज PQR की तीनों संगत भुजाएँ यानी करस्पॉन्डिंग साइड्स एक दूसरे के बराबर है, इसलिए आकृति दो में दर्शाए गए दोनों त्रिभुज भी सर्वांगसम है। त्रिभुज OMN त्रिभुज PQR से सर्वांगसम है। इस समझ के साथ सही जवाब है ऑप्शन दूसरा। मिथ्या धारणा दो ज्ञात कीजिए, त्रिभुज PQR और त्रिभुज XYZ सर्वांगसम है या नहीं। कुछ बच्चे यह देखते हैं कि दिए त्रिभुजों की स्थितियाँ अलग-अलग है। वे इस बात पर ध्यान नहीं देते कि उनकी संगत भुजाओं की लंबाइयाँ बराबर है। इस समझ के साथ वे सोचते हैं कि दिए त्रिभुज सर्वांगसम नहीं है, इसलिए वे ऑप्शन दो का चयन करते हैं, जो कि गलत जवाब है।
सही समझ यह है कि जब दो त्रिभुजों की संगत भुजाएँ बराबर हो, तब SSS प्रतिबंध के अंतर्गत वे सर्वांग सम होते हैं। यहाँ त्रिभुज PQR और त्रिभुज XYZ में PQ बराबर XY है, QR बराबर YZ है और RP बराबर ZX है। दोनों की संगत भुजाएँ बराबर है, इसलिए दोनों त्रिभुज सर्वांग सम है। यानी कि ऑप्शन एक सही जवाब है। अब चलिए एक गलती को समझें। जब बच्चे यह जानने लगते हैं कि दो त्रिभुज भुजा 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 प्रतिबंध के साथ सर्वांग सम हो सकते हैं, तब वे यह भी सोचने लगते हैं कि दो त्रिभुज कोण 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 यानी एंगल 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 इस प्रतिबंध के साथ भी सर्वांग सम होते हैं। इस मिथ्या धारणा को वे ए ए ए प्रतिबंध के नाम से याद रखते हैं। चलिए जानते हैं कि उनकी समझ सही है या गलत। आप जानते हैं कि एक समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएँ बराबर होती है और प्रत्येक कोण की माप 60 डिग्री होती है। चलिए एक समबाहु त्रिभुज बनाने की कोशिश करें। हम 5 सेंटीमीटर लंबाई का रेखाखंड BC खींचेंगे। फिर प्रकार में रेखाखंड BC के बराबर लंबाई लेकर B से एक चाप यानी आर्क खींचेंगे। प्रकार में ली गई लंबाई समान रखकर हम C से पहले चाप को काटता एक और चाप खींचेंगे। प्राप्त प्रतिच्छेदन बिंदु A को B और C से जोड़ने पर हमें त्रिभुज ABC प्राप्त होगा। चांदे से अगर हम इसके कोणों की माप ले तो हमें सभी कोण 60 डिग्री प्राप्त होंगे। क्या हम एक समबाहु त्रिभुज बना सकते हैं जिसकी भुजा की लंबाई 6 सेंटीमीटर हो? सोचिए सोचिए। अगर हम ऊपर दी गई विधि से त्रिभुज PQR बनाएँ तो हमें एक समबाहु त्रिभुज प्राप्त होगा। अगर हम इस त्रिभुज के कोणों की माप लेंगे तो इस स्थिति में भी हमें सभी कोण 60 डिग्री माप के प्राप्त होंगे। हम देखते हैं कि त्रिभुज ABC और त्रिभुज PQR दोनों के सभी कोण 60 डिग्री है, तो क्या वे सर्वांगसम है? सोचिए सोचिए।
नहीं, क्योंकि इनके संगत भुजाओं की लंबाइयां समान नहीं हैं, इसलिए सिर्फ कोणों के आधार पर दो त्रिभुज सर्वांगसम है या नहीं यह बताया नहीं जा सकता। इसलिए ए ए ए प्रतिबंध से त्रिभुजों के सर्वांगसमता की जांच नहीं की जा सकती। इसी तरह आप त्रिभुजों के इन युग्मों को देखकर भी यह ज्ञात कर पाएंगे कि इनके संगत कोण बराबर है, लेकिन वे सर्वांगसम नहीं है। तो आज हमने देखी त्रिभुजों की सर्वांगसमता के SSS प्रतिबंध से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं और एक साधारण गलती।